दिखे इस charger का जो operating system है यानि इस कूटी charger का जो operating system है यह एक बार तो समझ लें यहां पर सबसे पहले input supply, input supplies का 170V से 300V यानि minimum जो इसका accuracy है सही से काम करने का जो fundamental है वो है इसका operating system 170V से 300V input यानि यह सी जो input supply हमको यहां पर मिलती है और इसका जो frequency है यह 47Hz से यह 63 यानि 300Hz तक है जो इसका input ampere जो current लेता है जो हमारे grid की supply है या जिससे charger का जो capacity है जो current लेता है इसको charge करने के लिए उसका maximum जो capacity है एक ampere है और फिर output यहां पर जो मिलता है यह है 59 बोल्ट यानि 69 बोल्ट यहां पर जो मिलेगा और यह current इसका जो limitation है यानि बैट्टी के लिए जो supply current जाएगी एंपेर कैपिस्टी वह है थिरी एंपियर यानि तीन एंपियर जो लिथियम बैट्टी के लिए डियाइन किया गया current है और जैसे से हमारा बैट्टी चार्ज होता जाएगा current कम होता जाएगा यह हम operating system में समझेंगे जब इसको हम okay करके और बैट्टी को चार्ज करते हुए इसके बोल्टेज पोजिशन दिखाएंगे और इसका जो डेटेल है कि मलग फुल चार्ज पे कितने वोल्टेज होने चाहिए और जो है चार्जिंग पिरियेड में तो यह सब सारे चीजें किलेर करते चलेंगे हम साथ नमस्कार दोस्तों यह जो मारा चार्जर है स्कूटी का यह है चार जो यह सब्सक्राइब बैटरी होते हैं कि टोईल बोल्ट के बैटरी चार बैटरी इस फिर डिजाइन किया गया है और यह आप लोगो के काफी डिवांट में मैंने इसको जो है बनाने किया है मारे पास बहुत सारे चार्जर अभी इससे भी जो है लेटस्ट डिजाइन के हैं लेकिन ये मैंने इसको में जो एक बेसिक को यानि बेसिक कांसेप्ट को चुना कि जिससे आपको पहले समझ में आए कि इसकी एंपियर बोल्टेज की कंट्रोलिंग कैसे होती है यानि जो बैटरी को सप्लाई जा रही है उसमें इंपियर बोल्टेज की टेस्टिंग कैसे की जाए जैसे कि आपके पास अगर कोई प्रॉब्लम आता है इसमें हाट आते हैं तो कौन सा माडूल लगाते हैं और माले जे माडूल लगाए तो माडूल लगाने के बाद यहां पर ब बोल्टेज चल गया बोल्टेज आउट हो गया बैटरी पर लगा दिये लेकिन बैटरी की जो कंडिशन होती है कि वह चार्जिंग बैटरी फुल चार्ज हो जाए तो वह फूल पोजीशन वहां पर है कि नहीं वह कैसे हम किलियर करेंगे उसके लिए सबसे पहले हमको यह सम माडूल लगाया है और रिसर्च किया है इसके उपर इसकी वर्किंग प्रोसेस के उपर और इसकी जो ओबर हीटिंग होती है और मैचिंग होता है जिसकी किसी कि अगर फिरक्वेंसी मैच नहीं होगी तो बहुत तगड़ा यहां पर नौइस आएगा आप अलग से माडूल यह बहुत ही नौइस करेगा जब माडूल लगाएंगे तो हम यहां पर माडूल लगाने के लिए नहीं आप से कहेंगे यह बहुत ही प्रोसेस है हमने इसको किया है अभी आप स्क्रीन शॉट ले ले हम अभी इसमें और भी मोडिफाई करेंगे यह अभी अनकंप्लीट है क हम ने जो है इसमें काफी प्रियास किया है सिधा सिधा कि यह डाईगराम ही आपको मजब भूरा समझ में आजय custard देखते ही और मैं कोई भी डाइगराम डिजाइन भी करता हूँ ऐसा कि आपको डाईगराम ही बता दे कि हम ऐसी से काम करते हैं तो मैं इस भायो से इसको करता और जो हम नेक्ष्ट बनाएंगे दोनों की टैली करेंगे तो आपको थोड़ा सा इसमें मोडिफिकेशन मिलेगा और उसमें समझने का जो मतलब होगा वो चीजें इस पर होती नजर आएंगी तो इसलिए हमने इस वीडियो को बनाया है देखिए इसमें क्या है कि यह फाल्ट से ना हुआ या ठीक से काम ना करें तो यह सब सारी चीजों को हम देखते हुए यहां पर एक जी आप्सन निकाले हैं जो आप इसी को रिपेर कर सकते हैं और बहुत ही आसानी तरीके से उसके लिए आपको सेकेंट्री में भी प्राब्लम आ रहे हैं जिसे आप यहां पर गई है आठ फिन की यह कि यह आईसी जो है यहां पर दिखा दें यह यह 8 फिन की आईसी है इसका जो है वह नंबर रिमूब किया गया है यानि उपर से यहीं इसकी नंबर हटा लिया गया है यह है SCR जो इसकी charging के controlling के लिए लगाया गया है एक IC है operational amplifier जो कि यहां पर हमारा fan हुआ, indication हुआ या इसकी controlling हुई जो feedback के रूप में इसको PWM IC को दिया जाता है जिसे इसकी switching control होती है और दूसरी बात यह इसमें समझें कि कोई भी अगर design किया जाता है SMPS चाहें वो charging के लिए हो चाहें कोई भी power supply के लिए हो उसकी एक fixed frequency होती है जिस पर यह operate कराया जाता है यानि जब design किया जाता है तो इसकी fixed frequency रखे जाते है चाहें वो 100 Hz हो चाहें एक हजार हर्ट सो वन किलो हर्ट सो चाहें 200 हर्ट सो जानि जिस frequency पर भी यह design की गई है उसको यहां पर इसके gate पर मिलने चाहिए उसकी frequency balance बनाने के लिए है सारे design किये जाते हैं जो feedback दिये जाते हैं या current sensing की जाती है कि इसकी accuracy बनी रहे जैसे यह अपने fixed frequency पर काम करता रहेगा उसी के अंसार यहां पर output भी constant मिलता रहेगा यही रीजन है कि इसके feedback के according ही इसकी switching को control करके manage किया जाता है इसके output यानि यहां पर जो starting होती है स्टार्ट होने के बाद यहां पर output output के बाद feedback फिडबैक के बाद जो है इसकी controlling यह साइकिल हमेंसाल continue चलती रहती है और भी charger है जिसमें आप इसे बंद भी कर सकते हैं वो battery के लगाने पर ही यह charger आपका काम करेगा जब battery नहीं लगाएंगे तो charger काम नहीं करेगा इसे भी डिजाइन के हमारे पास charger है बहुत ही standard तरीके के भी है लेकिन वह काफी complicated है यह हमारा बोर्ड छोटा पड़ जाता है यह जब तक digital नहीं होगा तब तक यह problem आएगी फिर भी हमारा जो इससे हम इसी को भी digital मान के चलते हैं और देखिए कब digital आता है तो हम उसे हिसाब से digital में क्या होता है कि बताने में जो है यह और अपना पूरा complete करने में जैसे यहां पर देखें यह इसका जो line filter हम यहां पर नहीं बना पाए है और line filter अक्सर आप लोगों को मिलते हैं और नहीं 300 प्लस और यह जो है माइनस निगेटिव सप्लाइज देने का और इस पर इसको रिपेर करके और इसके जो आपको बोल्टेज डिटेल भी देंगे और इसकी फ्रिक्वेंसी बनाएंगे हो सकता है कि दो एक वीडियो इस पर बने तो यह आपका एक बेसिक कंसेप्ट किलियर होगा इसकूटी चार्जर को लेकर जो कि इस समय बहुत सारे प्राब्लम देखने को मिल रहे होंगे आपको यह चार्जर क्योंकि मार्केट में अरे स्वरी रोड पे काफी जो है एलेक्टिक बाइक रन कर रहे हैं इस समय हम नेफ्ट मिलते हैं इसको और भी मोडिफाई करक यह दो दिन हां तीन दिन हो गए थोड़ा थोड़ा इस पर काम करते हैं और अपना कुछ काम है उसको भी करते रहते हैं साथ तो आज की वीडियो बस नहीं मिलते हैं नेक वीडियो थेंक दोस्तों